Hello guys, welcome back to ComicHind. हम आ चुके हैं eternals के फिफ्थ पार्ट में। तो अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो कर लीजिए। तो चलिए शुरू करते हैं। जैसा कि हम लास्ट वाले एपिसोड्स में देख चुके हैं, मशीन खराब हो चुकी है और Zuras का खून कर दिया गया है, जो कि था प्राइम एटर्नल, और उसके साथ काफी और लोगों का भी। सरसी, फेस्टोस, किंगो, थैना, ये सभी उस गद्दार को ढूंढ रहे हैं जिसने thanos का साथ दिया है। और ये सब सही से नहीं चल रहा क्योंकि ड्यूरिक मिल चुका है thanos के साथ, बट उसके अलावा कोई और भी है जिसने thanos का साथ दिया। इकारिस ने एक बच्चे टॉबी रॉबसन की डेथ का विजन देखा था, जिसका दोषी वो खुद को मानता है। उसको बचाने के लिए उसने भेजा है स्प्राइट को। अभी ये देखना होगा कि उन दोनों के साथ क्या एडवेंचर होता है। ये सीन है न्यूयॉर्क का। यहाँ टोनी और सरसी बैठे हैं लंच करने के लिए। तो टोनी उससे कहता है, मैं तुम्हारे इस इकोलॉजिकल डिजास्टर के बारे में कहना चाहूंगा। सनसेट स्काईज के साथ लंच ये बहुत ही अच्छा है। वो कहती है, और टोनी तुमने तो मेरा दिल जीत लिया। तो टोनी कहता है, मैंने बस एक बैड न्यूज को शुगर कोट किया है, कोई भी प्रोग्रेस नहीं है। मिस्टर फैंटास्टिक फैसिनेटेड है, बट वो किसी नतीजे पे नहीं पहुंचा, मतलब कि वो खुद को बहुत एंजॉय कर रहा है, वो उसके बड़े दिमाग के लिए वर्कआउट है। तो सरसी कहती है, कोई प्रोग्रेस नहीं होनी थी, तुम्हें तो पता है ना मैं नॉटी गर्ल हूँ, मैंने तुम्हें सब फेक डेटा दिया था। वो अपनी पावर का यूज करती है और कहती है, तुमने ये भी नोटिस किया होगा कि मैंने तुम्हारे नर्वस सिस्टम को लॉक किया है, मुझे बस थोड़े से बदलाव करने हैं ताकि तुम इन सब में से अवेंजर्स को हटा पाओ। मिस्टर फैंटास्टिक को मारना भी एक अच्छा आइडिया होगा। thanos मेरे साथी eternals को खत्म कर रहा है। हम देखते हैं टोनी का खुद पे काबू नहीं रहता, उसके नाक में से खून निकलता है। वो बताती है thanos ने ही मशीन को खराब किया है और जल्द ही thanos का राज होगा धरती पे। अभी उसके पीछे एक पोर्टल खुलता है और कोई उसे पकड़ लेता है। तो मशीन हमें बताती है ये है the forgotten one, but इसके काफी नाम है। तो सरसी कहती है, तुम तो एक अवेंजर रह चुके हो ना, मैंने तो सोचा था तुम अच्छे हो। तो वो उसको पटक देता है। वो कहता है, अभी मौत ही तुम्हें सबक सिखाएगी। तभी वो कहती है, इकारिस अभी, और तभी वहां पे इकारिस आ जाता है और वो बिल्डिंग को तोड़ते हुए उसको वहां से ले जाता है। The forgotten one को कहा जाता है Gilgamesh. तो मशीन हमें बताती है टोनी स्टार्क की महान सोच है, अभी उसके पास काफी सवाल भी होंगे। ये भी होगा कि इकारिस खिड़की में से भी आ सकता था ना, ऐसे सब कुछ तोड़ते हुए क्यों? देखो ये इंसानों की जो विंडोज हैं ये अभी की नई इन्वेंशन है। इकारिस को कोई भी फर्क नहीं दिखता क्योंकि वो तो दोनों में से ही देख सकता है। तो सरसी कहती है, टोनी मुझे माफ करना, ये कोई eternals का काम था, तुम्हें पता ही है ये कैसा होता है, मुझे तुम्हें एज अ बेट यूज करना पड़ा ताकि वो हमारे सामने आए। टोनी कहता है, वो तो Gilgamesh था ना। तो वो कहती है, हाँ, हमें उससे कुछ सवाल पूछने हैं मशीन की खराबी के बारे में, और वो सहयोग नहीं दे रहा था, तो मैंने उसे ऐसा सोचने में मजबूर किया कि मैं कोई नीच खलनायक हूँ ताकि वो अपनी सब डायमेंशनल लेयर से निकल आए। ऑफ कोर्स वो मुझे देख रहा था, कौन नहीं देखेगा। टोनी कहता है, अच्छा कोई बात नहीं। तो वो कहती है, thank you, I hope तुम मुझे इसके लिए माफ करोगे। और वो अपनी टेलीपैथी का यूज करती है। वो कहती है, thanos वर्ड को रिप्लेस कर दो आई से।
और उसने ऐसा इसलिए किया है कि टोनी को thanos के बारे में पता ना चल पाए। मशीन हमें बताती है कि सभी eternals किसी हद तक टेलीपैथ होते हैं। सरसी जो है वो ड्यूरिक के जैसी तो नहीं है, बट फिर भी वो कुछ कर लेती है, बट उसे केयरफुल रहना होगा। शॉर्ट टर्म मेमोरी सबसे आसान होती है और ये सबसे बढ़िया पैच भी है, तुमसे कोई सवाल नहीं पूछा जाएगा। टोनी के पास एक स्टोरी है जिसपे उसको विश्वास है, शायद उसे कभी भी पता नहीं लगेगा कि thanos यहाँ पे है। तो टोनी कहता है, हे कोई बात नहीं, मुझे तुम पे विश्वास है, मुझे तुम्हारी हेल्प करके अच्छा लगा। होपफुली Gilgamesh के साथ सब कुछ सॉर्ट आउट हो जाएगा। तुम उदास लग रही हो, तुम्हारे दिमाग में क्या चल रहा है? तो वो कहती है, मैं अपने लोगों के बीच में काफी समय बिता रही हूँ, मैं मनुष्यों के बीच में खुश रहती हूँ, बट शायद मैं अभी पहले की जैसी यंग नहीं रही और कभी कभी इसको भूलना आसान नहीं होता। तो टोनी कहता है, तुमने इतने साल अच्छे से बिताए हैं, अच्छा मुझे ये बताओ तुम इकारिस की हेल्प नहीं करने वाली? तो वो कहती है, मुझे नहीं लगता क्योंकि मैंने अपना काम कर दिया है और इकारिस को तो मजा आ रहा होगा ना। तो यहाँ उन दोनों के बीच में फाइट चलती है। इकारिस कहता है सरेंडर कर दो, तो Gilgamesh कहता है तुम्हें लगता है ऐसा होगा? तो इकारिस कहता है हाँ लगा तो नहीं था। तभी दोनों एक दूसरे पे हमला करते हैं। तो मशीन बताती है इस शॉक वेव से जो भी मनुष्य आधे किलोमीटर में होगा उसकी स्पाइन टूट सकती है। अगर The Forgotten One ज्यादा गुस्से में नहीं हुआ तो उसे एहसास हो जाएगा कि उसे सिटी से दूर क्यों लाए हैं, ताकि मनुष्यों का इसका इफेक्ट ना हो, क्योंकि वो भी मनुष्यों की केयर करता है और वो भी eternals से भी ज्यादा। वो हमेशा ज्यादा सोचता नहीं है, शायद कभी सोचता भी होगा। अभी Gilgamesh के पीछे एक पोर्टल खुलता है, उसमें से किंग और थैना आते हैं और वो उसे पकड़ लेते हैं। और यहाँ हम पहुंच चुके हैं दी नेटवर्क सब डायमेंशनल थ्रेट्स में। यहाँ ड्यूरिक thanos से कहता है ये अच्छी ट्रिक है, हम सब स्पेस बफर में लूप्ड हैं, मैंने सुना है इसको यूज करते थे दी फॉरगॉटन, पता नहीं उन्होंने कहाँ से सीखा होगा। मैंने तो सोचा था कि एक दिन मैं उठूंगा और उसने मुझ पे अप्लाई किया होगा मॉलिक्यूलर डिस्ट्रक्टर को, और वो भी मेरे फेस पे, और वो भी एक तुच्छ मनुष्य का खून करने के लिए। तो thanos कहता है हमने डिसाइड किया था कि एक ब्लेड को स्ट्राइक करना चाहिए शैडो से। तो वो कहता है ब्लेड तुम thanos हो, मैंने तो सोचा था तुम एक वेपन से कहीं ज्यादा हो। तो thanos कहता है मैं पहले जैसा नहीं हूँ, बट मैं ठीक हो रहा हूँ। तो वो उसको अपना दिल दिखाता है। तो ड्यूरिक कहता है ये तुम्हें क्या हुआ? तो thanos कहता है जो मुझे लास्ट याद है कि मैं एक ब्लैक होल में गिर गया था और वो भी चिल्लाते हुए, वो बिल्कुल मेरे नीचे था, बट चिल्लाना बाकियों के लिए बना है, thanos के लिए नहीं। मुझे वहां से निकाला गया और मुझसे डील की गई, एक वादा किया गया कि मैं पहले जैसा हो जाऊंगा, बस मुझे खून करने होंगे, बट जब तक कोई काम मैं खुद की मर्जी से ना करूं मुझे अच्छा नहीं लगता, मुझे ऐसी बॉन्ड पसंद नहीं है और मुझे नहीं लगता जिसके लिए ये मैं काम करूंगा वो इसके बाद मुझे छोड़ देगा, क्योंकि वो मुझे इतना पागल नहीं लगता। तो ड्यूरिक कहता है मुझे तुम्हारा स्टाइल पसंद आया, मुझे लगता है हम मिलके काम कर सकते हैं। तो thanos उसको कहता है तुम धोखा देने वाले, तुम्हें पता है कितने टाइम तक मेफिस्टो मेरे कानों में फुसफुसाता रहा है और तुम्हारे जैसा चाटुकार उसकी रिप्लेसमेंट बिल्कुल नहीं हो सकता। तो ड्यूरिक कहता है चलो फिर मैं बिल्कुल काम की बात पे आता हूँ। मुझे लगता है तुम्हारे गद्दार दोस्त ने तुम्हें सारे ऑप्शन एक्सप्लेन नहीं किए। तो यहाँ हम देखते हैं Gilgamesh को बंदी बनाया हुआ है। तो सरसी कहती है तुम्हारी गंदगी खत्म हो गई। तो वो कहता है हाँ अभी के लिए, बट ये स्टार्ट हो जाएगी जब मैं यहाँ से छूट जाऊंगा और तुम्हारा स्कल निकाल दूंगा। मैंने सुना है तुमने मनुष्यों को धोखा दिया है। तो सरसी कहती है प्लीज अगर मैंने सभी मनुष्यों को खत्म कर दिया तो मैं किसके साथ सोऊंगी? वो सब तो तुमको जाल में फंसाने के लिए था ताकि तुमसे बात हो पाए, क्योंकि तुमने हमारी सोसाइटी को रिजेक्ट किया है तो हम तुमसे कांटेक्ट कैसे करते? वैसे भी वर्चुअली तुम्हारा विनाश नहीं हो सकता, तो कोई नुकसान नहीं हुआ है। तो वो कहता है जब मैं ज्वालामुखी के मुंह पे बैठा हुआ था ये सब कुछ एक्सप्लेन कर देता है, तुम एक्सप्लेन करो खुद को। तो थैना कहती है हमने तुम्हें बांधा हुआ है, सवाल तो हम पूछेंगे। तो किंगो कहता है थैना को कुछ जवाब मिल गए तो हम तुम्हें जाने दे सकते हैं। तुम अच्छे हो गिलगी, बट तुम खतरनाक भी हो सकते हो क्योंकि शायद तुम इस सब से कनेक्ट हो। तुम मशीन को पहले भी खराब कर चुके हो ना, तुम और तुम्हारे साथी टनल्स में छुप जाते थे। thanos भी वही सब कर रहा है और जब भी कोई एटर्नल गलत काम करता है तुम उसका खून कर देते हो ना। एटर्नल सभी डरे हुए हैं, बट तुम्हें कोई डर नहीं है अपना वेपन यूज करने का। तुम thanos का यूज कर सकते हो लोगों को पनिश करने के लिए। तो वो कहता है हाँ अगर तुम thanos जैसे वेपन को चेन में बांध सकते तो कितना बढ़िया होता ना, बट कोई भी thanos को नहीं बांध सकता। और वैसे भी किंगो मैं अपना काम अपने हाथों से करता हूँ। तो सरसी कहती है तुम अपने बेस्ट करेक्टर में नहीं लगते। तो वो कहता है मुझे उसकी नीड नहीं है, जब मुझे पता लगा कि तुम thanos के लिए काम करती हो और मैं गुस्से में आके तुम्हारे जाल में फंस गया तो तुम्हें कैसे लगता है कि मैं thanos के साथ मिला हुआ हूँ? तो इकारिस कहता है सही बात है, the forgotten one double bluff नहीं करते। तो थैना कहती है तुमने पहले भी मशीन को बंद किया ना, हमें बताओ वो कैसे किया? तो वो कहता है मैंने eternals को पनिश किया था जब वो मौत से जल्दी वापस आ जाते थे। मौत उनके लिए एक स्लैब थी, मैं चाहता था वो उन्हें एक पनिशमेंट की जैसे फील हो। मैं कोई टेक्नीशियन या साइंटिस्ट नहीं हूँ, मुझ में तो बस डिटर्मिनेशन और पावर थी। मैंने संकल्प किया था और मुझ में शक्ति थी, मैंने इन दोनों का यूज किया। सवाल तो ये था कि सही जगह पे हिट होना चाहिए। मुझे शायद बीस हजार साल लग गए, बट मैंने उस स्पॉट को ढूंढ लिया। हाँ कुछ टाइम के लिए तो। यही तो तुम लोगों की दिक्कत है, तुम लोगों में अनुशासन नहीं है। बट ये सब हमेशा के लिए नहीं था, मशीन खुद को ठीक कर लेती थी। थैना कहती है इसको छोड़ दो, इसने कुछ नहीं किया। तो Gilgamesh कहता है इतना विश्वास कैसे? तो वो कहती है मुझे उस आदमी में बिल्कुल भी विश्वास नहीं है जो अपने हिसाब से फैसला सुना देता है, बट मुझे सेकंड प्रिंसिपल पता है जो है मशीन को बचाना। अभी हमारे सामने क्लियर हो चुका है, कोई फर्क नहीं पड़ता उन अपराधियों का मेन गोल क्या है, बट मशीन को उनसे खतरा हो सकता है। तो किंगो कहता है हम इसको छोड़ दें, हम इसका सर नहीं उड़ाने वाले। तो Gilgamesh कहता है मैं तुम्हारे जाल में इतनी जल्दी नहीं फंसने वाला था, अगर मुझ पे भी सेकंड प्रिंसिपल का प्रेशर नहीं होता और ना ही तुम फंसते। तो हम देखते हैं कि उसके साथी भी आ चुके हैं। वो कहता है उनके पास वो चीजें हैं जो तुम्हारा दिन खराब कर सकती हैं, मुझे छोड़ दो वरना वो फायर करेंगे या शायद वो वैसे भी चला दें। तो सरसी कहती है हमें बातचीत से हल निकालना चाहिए ताकि सभी के बॉडी पार्ट सही रहें, और वो भी तब जब हम मर के वापस नहीं आ सकते। मरना बिल्कुल भी अच्छा नहीं होगा। वैसे भी वीकेंड पे मुझे कहीं घूमने जाना है। तो इकारिस कहता है तुम्हारे सोल्जर्स ने मुझ पे एम क्यों नहीं किया? तो वो कहता है क्योंकि अगर इसकी नौबत आई ना तो तुम्हें तो मैं पीटूंगा। तो इकारिस कहता है किसी और दिन मैं तुम्हारी हेंकड़ी निकाल दूंगा, बट अभी एक बच्चा मुसीबत में है। जब मैं ड्यूटी पे होता हूँ तो मैं लड़ना पसंद नहीं करता। तुम बाकियों को मार सकते हो बट मैं तुमसे सच निकलवा लूंगा। कोई भी मुझे उस बच्चे को बचाने से नहीं रोक पाएगा। तो Gilgamesh कहता है मुझे तुम पे विश्वास है, चलो कोई वे ढूंढते हैं जिससे तुम्हें मुझ पे भी विश्वास हो। मुझे इस बारे में कुछ भी नहीं पता है। तो यहाँ हम पहुंच चुके हैं दी एक्सक्लूजन में और ये है रियलिटी लूम। और यहाँ सरसी फैस्तोस से कहती है मुझे तुमसे बात करनी है। तो वो कहता है ये बात करने का अच्छा टाइम नहीं है, मैं थ्रेट को स्टेबलाइज करने की कोशिश कर रहा हूँ कंसेप्चुअल एडमेंटिन चेन से। ये होल्ड हो रही हैं, ये हमें थोड़ा टाइम और देंगी। धरती का मौसम कुछ टाइम के लिए सही हो जाएगा, उम्मीद है हमेशा के लिए भी हो जाए। रेजरेक्शन प्रोटोकॉल में ज्यादा प्रोग्रेस नहीं है बट हमें प्लेनेट को तो सेव करना ही है ना। तो वो कहती है सही कहा, हमें कुछ और टाइम चाहिए होगा। The Forgotten One हमारा साथ देने को तैयार है, वो खुद को बेकसूर साबित करना चाहता है। हम आइसोलेशन में आ रहे हैं, वो वहां आके हमें दिखाएगा। वो कहता है अच्छा है, मुझे नहीं पता मैं कितने टाइम तक इसको संभाल पाऊंगा। तो वो लोग पोर्टल में घुसने लगते हैं। तो सरसी कहती है वो मुझे थोड़ा सा तनाव में लगा। तो किंगो कहता है मैंने लोगों को पंच करते हुए देखा है, अगर कॉफी अच्छी ना लगे। वो तो काफी अच्छा काम कर रहा है। वो Gilgamesh और इकारिस को कहता है तुम लोग नहीं आओगे? तो Gilgamesh कहता है नहीं, अगर तुमने मुझे डबल क्रॉस किया तो तुम्हें खत्म कौन करेगा। तो वो इकारिस से पूछता है तुमने किस लड़के को बचाने का सोचा है, वो है कहाँ? तो इकारिस कहता है वो है टॉबी और वो रहता है न्यूयॉर्क में और वो अभी सेफ हाथों में है। तो यहाँ टॉबी और स्प्राइट बैठे होते हैं पार्क में। टॉबी कहता है मुझे मौसम ठीक नहीं लग रहा, क्या तुम श्योर हो ये अच्छा आइडिया है? तो वो कहते हैं हाँ, अगर तुम्हें कोई ढूंढने जाएगा तो तुम एक स्कूल बॉय हो तो वो स्कूल में जाएगा, तुम्हें यहाँ कोई ढूंढ नहीं पाएगा। तो टॉबी कहता है तुम्हें तो मुझे मुसीबत से बचाना है ना। तो स्प्राइट कहती है नहीं, मुझे तो तुम्हें जिंदा रखना है। दोनों में काफी फर्क है। तो Gilgamesh उनको उस जगह पे ले जाता है। वो कहता है हाँ मुझे स्कैन कर लो, सब सही है ना, मैं तुमसे कुछ भी छुपा नहीं पाऊंगा। ये है वो जगह, यहाँ से नुकसान हो सकता है। तो मशीन हमें बताती है सभी eternals को सच्चाई का एहसास हुआ कि इसमें उसका हाथ नहीं है। चलो उनका शक तो खत्म हुआ जिनकी उन्हें उम्मीद नहीं थी। वो उन्हें बताता है कि यहाँ पे तो पहले ही तोड़फोड़ की गई है, ये तो किसी भी साइंटिस्ट को पता लग जाता अगर उसने थोड़ा भी ध्यान दिया होता। मुझे तो विश्वास नहीं होता, मैंने तो फैस्तोस को भी इसके बारे में बताया था। तो सभी के मुंह खुले रह जाते हैं, उन्हें शौक लगता है। तभी थैना फैस्तोस से बात करती है। वो कहती है तुम वहाँ हो?
मशीन में तोड़फोड़ की गई है और वो भी The Forgotten One के मेथड से। तुमने ये सब देखा था ना? प्लस उसने हमें बताया कि इसके बारे में तुम्हें जानकारी भी थी, तुमने इसको क्यों नहीं ढूंढा, तुमने किया क्या है? तो वो कहता है नहीं थैना, मैं मशीन को बचा रहा हूँ, मुझे बस थोड़ा टाइम चाहिए। अभी वो कहता है मशीन कम्युनिकेशन को बंद करो। वो thanos को कहता है तुम वहाँ हो, एक्सक्लूजन में कोई है, वो यहाँ आ रहे हैं, उनको रोको। थैना कहती है उसने हमें काट दिया, ये तो पागलपन है, वो तो अच्छों में से था ना, वो तो शांतिवादी था, वो युद्ध के खिलाफ था। तो सरसी कहती है शायद उसे लगता होगा कि वो ये सब अच्छे के लिए कर रहा है, लोग अच्छे रीजन के लिए बुरे काम कर देते हैं। तुम्हें क्या लगता है Gilgamesh? तो वो पोर्टल खोलता है और उसमें घुसता है। वो कहता है बातें बहुत हो गई, चलो चलते हैं। तो मशीन हमें बताती है उन्होंने एक बात पे ध्यान नहीं दिया, एक ऐसा क्लू जो उन्हें लेके गया The Forgotten One तक। thanos भी तो वैसा ही नेटवर्क यूज कर रहा है ना, जैसे The Forgotten One use करते हैं उसको पलट कर अपना जाल बिछाने के लिए। वैसे The Forgotten ने किससे सीखा होगा ये? फेस्टोस ने ही तो उनको सिखाया है। तो वो उसमें घुसते हैं बट उनके ऊपर छिपा होता है thanos. मशीन कहती है जैसा कि मैंने कहा था फेस्टोस हैमर है और फॉर्ज है, वो जो चीजों को आगे बढ़ाता है, बट शायद वो ही है जो चीजों को रोक भी सकता है। और वो एक और चीज भी है, वो गलत है। तो फेस्टोस कहता है मैं तो eternals को तबाह कर रहा हूँ, मैं धरती को तबाह नहीं कर रहा। तो गाइस इसी के साथ हमारा ये पार्ट खत्म होता है। नेक्स्ट पार्ट देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। वीडियो अच्छी लगी तो Like भी कर दीजिए। हम भी मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।